तो अगर आप ये कोर्स में अप्लाई करना चाहते हो तो ऑफकोर्स यहाँ पर कोई ना कोई एक Eligibility Criteria होगा। तो वेल अगर आपको ये कोर्स में Hey friends, welcome back to the channel. मेरा नाम है chintan और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे सारी की सारी डिटेल्स के बारे में जो कि आपको जाननी चाहिए अगर आप लेना चाहते हो CSTN के कोर्स को, यानी कि कंप्यूटर सिस्टम नेटवर्किंग वाले कोर्स को। सो वेल ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव यही है कि आप जो है वो अच्छे से चूज़ करके ये कोर्स ले पाओ और सारी की सारी डिटेल्स जो आपको पता हो, क्योंकि मैं जब अपना कोर्स चूज़ कर रहा था तो मुझे कहा गया था कि IT की फील्ड में यहाँ पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और CSTN ये दो ही कोर्स है, तो आप दोनों में अप्लाई कर दो और जिनमें भी मिल जाए आप वो कोर्स जो है वो ले लेना। लेकिन मुझे नहीं बताया गया था कि दोनों कोर्सेज में होता क्या है, लेकिन वेल मुझे पता था कि मुझे प्रोग्रामिंग लेनी है, इसलिए मैंने प्रोग्रामिंग ली। लेकिन यहीं यहीं पर काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पता नहीं होता कि यार आखिर में होता क्या है CSTN और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का डिफरेंस। तो इसलिए मैं ये जो है वो वीडियो लेके आया हूँ और मैंने देखा यूट्यूब पे भी ये जो है वो वीडियोज़ अवेलेबल नहीं है। सो, मैंने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग पे तो ऑलरेडी वीडियो बना रखा है और वो कोर्स जो है वो मैं लेके आया हूँ, तो उसमें मैंने अपने हिसाब से सारी की सारी डिटेल्स जो है वो वहाँ पर बताई हुई। तो अगर आप वो भी कंसिडर करना चाहते हो तो वो वीडियो को ज़रूर जाके देखना, उसकी लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। साथ ही साथ ये वीडियो में हम CSTN के कोर्स की सारी डिटेल्स डिस्कस करेंगे। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वेल इस पर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है जिसमें मैंने ऊपर ऊपर से जो है वो डिटेल्स की बात की है, लेकिन आज के वीडियो में सारी की सारी जो है वो डेप्थ में बात करेंगे। सो सबसे पहली चीज़ है यहाँ पर एलिजिबिलिटी। तो अगर आप ये कोर्स में अप्लाई करना चाहते हो तो ऑफकोर्स यहाँ पर कोई ना कोई एक Eligibility Criteria होगा। तो वेल अगर आपको ये कोर्स में अप्लाई करना है तो इसके लिए आपको जो है वो अपने क्लास ट्वेल्थ के मैथ्स और इंग्लिश के मार्क्स चाहिए। सिर्फ आपको मैथ्स और इंग्लिश के मार्क्स चाहिए, यहाँ पर डिपेंड नहीं करता है कि आप कौन से बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स या फिर साइंस, जो भी बैकग्राउंड हो आपका। लेकिन अगर गिवन that आपके पास जो आपके मैथ्स और इंग्लिश के मार्क्स हो तो आप ये कोर्स में जो है अप्लाई कर सकते हो और वो मार्क्स जो है आपके सिक्सटी के ऊपर होने चाहिए। और अगर आपने टेंथ के बाद डिप्लोमा किया है तो वहाँ पर भी आप जो है वो अप्लाई तो कर सकते हो, लेकिन उसमें आपके वही मैथ्स और इंग्लिश के मार्क्स होने चाहिए। और अगर आपको मार्क्स की जगह पर ग्रेड्स दिए तो आपके जो ग्रेड्स है वो जनरली सी या फिर उससे ऊपर होने चाहिए। तो वेल ये जो Eligibility Criteria था ये सारी लाइक ऑलमोस्ट कॉलेजेस में फॉलो किया जाता है, लेकिन अगर आप फिर भी चेक करना चाहते हो तो अपनी कॉलेज का जो है वो सर्च करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग सारी की सारी जनरल डिटेल्स बात कर, जनरल डिटेल्स के बारे में बात करेंगे जो कि सारी कॉलेजेस पे अप्लाई होगी, लेकिन कुछ एक डिफरेंसेस हो सकते हैं आपकी कॉलेज में, तो वो अगर आपको जानना है तो आप अपने हिसाब से उसको जो है वो सर्च करके देख सकते हैं। सो ये था Eligibility Criteria. इसके अलावा आपको जो है वो एक लैपटॉप की ज़रूरत पड़ेगी ये कोर्स में। तो वेल मैंने पिछले वीडियो में भी बता रखा है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग वाले के कि यहाँ पर अगर आप यहाँ पर आके जो है वो लैपटॉप लेते हो तो आपको दस पंद्रह हज़ार का फ़ायदा ज़रूर होगा, लेकिन आपको जो है वो लैपटॉप इंडिया से लेना चाहिए गिवन that आपने जो है वो मतलब ये कोर्स में अप्लाई कर रखा है और Canada आने के बीच में जो है वो आपके पास चार महीने या फिर थोड़ा जो है वो इतना समय बचा है, तो आप जो है वो लैपटॉप इंडिया से ले सकते हो और ये कोर्स की तैयारी वहीं पर शुरू कर सकते हो।
तो वेल क्या क्या तैयारी करनी है उसके बारे में हम आगे डिस्कस कर रहे होंगे। सो, ये था अपना Eligibility Criteria. और इसी के अलावा मैं भूल गया, लेकिन लैपटॉप की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है वो लैपटॉप आई फाइव प्रोसेसर वाला लेना है। इसी के साथ साथ आपकी जो है वो रैम एट जी बी होगी तो मोर देन इनफ होगी, और आपका स्टोरेज जो है वो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व गीगाबाइट्स होगा तो भी चलेगा। तो आप लेकिन जो है वो I three वाले प्रोसेसर को अवॉइड करने का ट्राई करना, because like आप ये जो लैपटॉप है वो दो साल तक यूज़ कर रहे होंगे तो यहाँ पर I three processor है वो जो धीरे धीरे डिग्रेड होगा और शायद आपको बाद में जाके थोड़ी दिक्कतें दे सकता है और फिर आपको लैपटॉप जो है वो अपग्रेड करना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि आप जो है वो आई फाइव वाला प्रोसेसर जो है उसका ही लैपटॉप लेकर आए हो और वो दो साल तक आपको आराम से चल जाएगा, कोर्स में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और विंडोज़ और मैक की बात करूँ तो यहाँ पर आपका जो ये नेटवर्किंग का कोर्स है, अगर उसमें आप मैक लेकर आते हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा कंपैरेटिवली लाइक विंडोज़ के। लेकिन अगर आप मैक अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो तो then Windows like आपको चल जाएगा। बट मे-, मेरे हिसाब से आपको जो है वो प्रेफरेंस मैकबुक को देनी चाहिए, because like, uh, Linux और वो सारी जो चीज़ें है वो मैक्स, uh, मैक में अच्छे से होती है as compare to Windows. So यहाँ पर आपको मैकबुक को प्रेफरेंस देनी चाहिए। सो ये था सारी की सारी डिटेल्स जो आपको लैपटॉप के बारे में जाननी चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं सिलेबस की। सो अब वीडियो के मेन टॉपिक के बारे में बात करते हैं जो कि है Syllabus Breakdown. तो यहाँ पर ये कोर्स का जो सिलेबस है वो थोड़ा लाइक सिमिलर होता है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के सिलेबस से, लेकिन यहाँ पर आपको प्रोग्रामिंग यानी कि कोडिंग जो है वो बहुत कम होती है ये कोर्स में as compare to like computer programming. तो ये एक चीज़ है दोनों के बीच में। और इसके अलावा ये कोर्स में आपको मेनली जो है वो तीन चीज़ें होती है, जो कि होती है एक सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन होती है, आपको सिस्टम सिक्योरिटी होती है और नेटवर्किंग होती है। तो ये तीन चीज़ों पे जो आपका पूरा सिलेबस है वो मोस्टली बेस्ड होता है। इसके अलावा थोड़े बहुत साइड के सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि कम्युनिकेशन कोर्सेज हो गए या फिर like maths for the computer industry, ये वो। लेकिन मेन जो इसका दिल और धड़कन है वो यही तीन चीज़ें हैं, like system security, system administration और सिस्टम नेटवर्किंग या फिर जनरली जो नेटवर्किंग होती है वो। तो वेल अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपके सिस्टम, अ, सिक्योरिटी के, तो यहाँ पर आपको कोर्सेज होंगे जैसे कि साइबर सिक्योरिटी फंडामेंटल्स या फिर हो गया आपका सिस्टम सिक्योरिटी, ये वाले कोर्सेज जो है वो आपको पढ़ाएंगे जा-, अ, पढ़ाए जाएंगे ये वाले में। इसके अलावा बात करें सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन की, तो यहाँ पर काफ़ी सारे कोर्सेज है जैसे कि DevOps for system administration, इसके अलावा Linux administration, Windows system administration, तो इस तरह के कोर्सेज होते हैं। इसके अलावा नेटवर्किंग की बात करूँ तो यहाँ पर networking essentials, scaling the networks और यहाँ पर वायरलेस नेटवर्किंग जैसे कोर्सेज होंगे। तो ये तो जनरल सब्जेक्ट्स है जो इन टॉपिक्स में होते हैं, लेकिन आपको अगर अपनी कॉलेज के स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स जानने हैं तो उसके बारे में हम आज बात कर ही लेते हैं फाइनली। तो यहाँ पर अगर आपको अपना सिलेबस जो है वो जानना हो तो यहाँ पर आप गूगल में सर्च कीजिए अपनी कॉलेज का नाम, उसके बाद सर्च कीजिए, अ, सर्च कीजिए आपका जो है वो कोर्स का नाम और उसके एंड में लिखिए Outline. तो यहाँ पर साइड में जो है वो आप देख पाएंगे कि कैसे सर्च करना है।
तो इस हिसाब से आप सर्च करेंगे, Outline मिल जाएगी आपके कोर्स की और वहाँ पर आपकी कॉलेज में जो है वो हर सेम में कौन से कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे वो यहाँ पर आपको दे रखा होगा। तो यहाँ पर इस तरह से आप जो है वो किसी भी कॉलेज के किसी भी कोर्स का जो है वो टाइम टेबल ढूंढ सकते हैं। सो, मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि सिलेबस की लिंक या फिर सिलेबस क्या है बताइए। तो जनरली मैं Outline की लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दे ही देता हूँ, लेकिन लोग उसे चेक नहीं करते। तो फिर भी अगर आप वीडियो देख रहे हो तो ये एक तरीका है जिससे आप जो है वो अपने कोर्स के सिलेबस को जो है वो चेक कर सकते हो। सो, ये सारी बात हो गई यहाँ पर कोर्स की। तो ये मतलब पूरा एक ओवरव्यू था। अगर मेरा कोर्स होता मैं तो हर एक सब्जेक्ट के बारे में डिटेल्स में बताता, लेकिन यहाँ पर Networking मेरा कोर्स नहीं है, फिर भी मैंने यहाँ पर जो है ऊपर ऊपर से सारी डिटेल्स आपको बता दी। सो, ये था आपके सब्जेक्ट्स या फिर सिलेबस का ओवरव्यू। इसके अलावा बात करते हैं Co-op की। तो आपने सुना होगा कि काफ़ी सारी कॉलेजेस में जो यहाँ पर आपके कोर्स के साथ साथ Co-op करनी पड़ती है। तो Co-op एक ऐसी चीज़ होती है, मतलब एक आपके कोर्स के रिलेटेड जॉब होती है जो कि आपको करनी पड़ती है in order to pass the course. So पहले दो सेम ख़त्म होने के बाद यहाँ पर आपको जनरली चार महीने जो है वो अपने कोर्स के रिलेटेड जॉब करनी पड़ती है। तो ये Co-op की चीज़ है। और अगर आप Canada में आके पूछोगे लोगों से तो लोग यही कहेंगे तो आ, लोग यही कहेंगे कि Co-op जो है वो मतलब मिलना नामुमकिन है और उनको मिलती ही नहीं है। तो वेल अगर आपके पास नॉलेज नहीं होगा तो Co-op नहीं मिलेगी, लेकिन आप जो है वो थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करते हो। और जैसे कि मैंने कहा कि अगर आप लैपटॉप लेके इंडिया से पढ़ते हो फिर यहाँ पर आके आगे आगे थोड़ा सीखते हो तो चांसेस है कि आपको जो है वो Co-op मिल जाएगी। और मैंने पिछले वीडियो में भी बता के रखा है कि अगर Co-op किसी को मिलेगी तो वो आप ही होंगे जिनको पहले Co-op मिल रही होगी। अगर आप इंडिया से जो है प्रिपरेशन करके आते हो यहाँ पर भी आगे आगे थोड़ा पढ़ते हैं तो ये सारी Co-op की चीज़ हो गई। इसके अलावा अब हम बात करते हैं यहाँ पर कोर्स के डिफ़िकल्टी की। तो कोर्स की डिफ़िकल्टी में ये चीज़ है कि हाँ ये कोर्स जो है वो है थोड़ा सा difficult as compare to other courses जो कि नॉन computer रिलेटेड होते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको जो है वो पगार या फिर यूँ कहूँ कि इनकम जो है आपको ये कोर्स में भी उसी हिसाब से होगी जिस जिस हिसाब की इसकी डिफ़िकल्टी है। तो यहाँ पर आपको लाइक एक बार ये कोर्स ख़त्म कर लो तो अपॉर्चुनिटीज़ ही अपॉर्चुनिटीज़ होगी यहाँ पर। और डिफ़िकल्टी की मैं बात करूँ तो यार यहाँ पर आपको अगर आप ये कोर्स लेते हो तो आपके पर्सनालिटी में आपको जो है वो एक कंप्यूटर इंजीनियर वाली ब्रांच डेवलप करनी पड़ेगी। सो लाइक पर्सनालिटी ब्रांच से मेरा मतलब है कि फॉर एग्जांपल अगर आप क्रिकेट खेलने जाते हो तो वहाँ पर आपकी जो है वो ग्राउंड पे एक पर्सनालिटी होगी जो आप दूसरी जगहों पे कैरी नहीं करते, लेकिन आप ग्राउंड पे जाते हो तो आप वही बन जाते हो लाइक जो क्रिकेट खेलने वाले आप होते हैं वो। सो, आपकी एक पर्सनालिटी ब्रांच है, उसी हिसाब से आपको जो है वो यहाँ पर प्रोग्रामिंग या फिर computer के कोर्स के लिए भी एक ऐसी पर्सनालिटी डेवलप करनी है और वो एक बार हो गई तो फिर यहाँ पर कुछ भी आपको डिफ़िकल्ट नहीं लगेगा। और जैसा कि कहते हैं कि देखने पर बाहर से तो पानी ठंडा ही लगता है, लेकिन एक बार आप अंदर चले जाओ तो वो फिर ओके ओके ही रहता है। सो ये एक चीज़ है, लाइक डिफ़िकल्टी हाँ है थोड़ा डिफ़िकल्ट, लेकिन अगर आप करना ही चाहते हो तो कोर्स ले लो और मैं मतलब गारंटी देता हूँ कि आप जो है वो फेल तो नहीं होगे अगर आपके अंदर शिद्दत है ये कोर्स करने की। तो अच्छे से कोर्स करो और यही है डिफ़िकल्टी का कि है थोड़ा सा, लेकिन फिर भी आप पास तो हो ही जाओगे। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था कि आपको जो है वो लैपटॉप इंडिया से लेना चाहिए और वहाँ पर ही आपको जो है वो सीखना शुरू कर देना चाहिए। तो वेल ये कोर्स मेरा नहीं है इसलिए मैं आपको कोर्सेज रेकमेंड नहीं कर पाऊँगा, लेकिन अगर आप जो है वो ये कोर्स लेते हो तो आप जिस भी कॉलेज में लेना चाहते हो उस कॉलेज को सर्च कीजिए और वहाँ पर जो है वो सिलेबस जो भी है उसको पता कीजिए। और उस सिलेबस में यहाँ पर आपके फर्स्ट सेम में जो जो सब्जेक्ट्स है या फिर जो जो पढ़ाया जाने वाला है उसको देखिए और उसी हिसाब से जो आप इंडिया में रहते रहते प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। सो, यहाँ पर आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो और वहाँ पर आपको फ्री में सारे कोर्सेज जो है वो मिल जाएंगे उसी हिसाब से। तो आपको ये सारी चीज़ें करनी है इंडिया में रहते हुए, लाइक एटलीस्ट आपको जो है वो फर्स्ट सेम का बेसिक नॉलेज जो है इंडिया से लेके आना है। और पॉसिबल हो तो आप जो है वो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो इंडिया रहते रहते ही आप जो है वो सेकंड सेम का भी सीख के आइए। लाइक मैं जानता हूँ ये थोड़ा ज़्यादा ही हो जाएगा कि आप यहाँ पर आने वाले हो और फिर इंडिया में एंजॉय करना चाहते हैं, लेकिन इंडिया में एंजॉय कीजिए आप, लेकिन दिन में चार घंटे या फिर पाँच घंटे इसको दे दीजिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पर आते हो और आपको कुछ नहीं आता है, भले ही आपको ये कोर्स अंदर से ही क्यों ना करना हो, लाइक आपकी इच्छा हो, लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो यहाँ पर आपको डिफ़िकल्टीज होगी। लेकिन ऑन the other hand अगर आप इंडिया से करके आते हो तो यहाँ पर आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे इस चीज़ के, और लाइक फ़ायदे मैं यहाँ पर बता नहीं सकता कितने होने वाले हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो लैपटॉप लो और कोर्स का जो है वो ओवरव्यू एक बार करके आओ फर्स्ट सेम या फिर लाइक जो भी आपसे हो पाए चार पाँच महीने आपके पास जितना भी टाइम हो उसमें जितना आप पढ़ पाए चार पाँच घंटे निकालिए रोज़ के, और यहाँ पर उसकी वैल्यू आप जो है वो फिर लाइक आप लोगों को फिर बताते फिरोगे कि यार देखा तुमने नहीं किया और मैंने जो है वो करके आया। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो मतलब इनएविटेबल है, यहाँ पर इसकी वैल्यू जो है वो अनडिफाइनेबल है। तो अगर आप ये कोर्स लेना चाहते हो तो इंडिया से जितना हो सके आप जो है वो सीख कर आइए, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मुझे आपको बतानी थी। और इसके अलावा अब हम बात करते हैं यहाँ पर इसकी Job Opportunities की। तो अगर Job Opportunities की बात करूँ तो यहाँ पर ये कोर्स के लिए लाइक हर जगह पर आपके लिए Job Opportunities है। ये एक ऐसा कोर्स है जहाँ पर आपकी ज़रूरत उनको हर जगह पर पड़ेगी। लाइक मैं यहाँ पर अभी पार्ट टाइम जॉब एक रेस्टोरेंट में जाता हूँ, वो एक प्लाजा है, तो वहाँ पर कंप्यूटर्स है और वो पूरा उनका एक सिस्टम है, तो वहाँ पर भी उनको एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए ही चाहिए। और ऐसी कोई भी चीज़ हो गई लाइक कॉलेजेस हो गए या फिर फैक्ट्रीज हो गई, कोई भी छोटी से छोटी कमर्शियल प्लेस होती है वहाँ पर अगर उनके पास computer नेटवर्क है पूरा एक, तो वहाँ पर एक Computer System Technician की ज़रूरत उन्हें आज नहीं तो कल पड़ेगी। और वहाँ पर आप जो है वो एज अ फ्रीलांसर यानी कि कोई छोटा मोटा काम या फिर एज एन एम्प्लॉय जो है वो लग सकता है। तो यहाँ पर जो मैं कह रहा हूँ Job Opportunities की बिल्कुल भी कमी नहीं है ये कोर्स में, तो आपको उसके बारे में टेंशन लेनी नहीं है, आपको जॉब जो है वो यहाँ पर गारंटीड ही मिल जाएगी। और यही सारी बेसिक डिटेल्स थी जो यहाँ पर मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी। लेकिन अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स है तो यहाँ पर मेरा एक दोस्त है Krutal Patel करके, जो कि यही कोर्स में है और उसकी भी एक यूट्यूब चैनल है। तो वेल अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप जाके उसका सिर खा सकते हैं। तो मैं उसके चैनल की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, साथ ही साथ उसके Instagram की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस मुझसे करना है तो मेरे Instagram की लिंक भी जो है वो डिस्क्रिप्शन में होगी, उस पर आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पर मैं आपको रिप्लाई श्योरली दे दूंगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी कम्युनिटी अभी बहुत छोटी है। सो, यही सारी चीज़ें थी जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी। I hope video जो है वो आपको पसंद आया होगा, और अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वाले में, तब तक के लिए बाय बाय।